अदेब में के ओनलाइन पेट्फॉर्म पर आप सबीका हार्दिक स्वागत करता हूं जैसा कि हमने विभीन पस्वों की नशलक बारे में हमने अध्यन किया था और आज अंतिम रूप से हम आज पढ़ने वाले हैं अध्यन करने वाले हैं सबसे पहले उसका बरगी करन देखेंगे फिर NB AGR के अमईसाल कितनी पर पंजी कृत नसले हैं उसके बारे में अध्यन करेंगे फिर विभीन चेत्रवार उन्होंने अलग-अलग मुर्गयों का जिदनी भी चलिए आईए देखते हैं कि अगर बात करें कि जो मुर्गी होती है इसको किस जगत के अंदर रखा गया है तो हम बात करें इसको किस में रखा गया है जनतु जगत के अंदर रखा गया है इसमें रखा गया है तो जनतु जगत फिर हम next बात करें संग की है ना तो इसका जो संग होगा वो फाइलम होगा वो क्या हो जाएगा core data core data है ना क्या हो जाएगा core data हो जाएगा तो ये भी आपको ध्यान रखना है क्या हो जाएगा core data फिर हम बात करें इसकी class की इसकी वर्ग की बात करें तो इसका वर्ग क्या हो जाएगा एवीस क्या हो जाएगा एवीस इसका वर्ग हो जाएगा फिर हम बात करें order की इसका गण क्या हो जाएगा गेली क्या हो जाएगा गेली फोर्मस क्या हो जाएगा गेली फोर्मस फिर हम बात करें है ना इसकी कुल की तो इसकी कुल फेमिली कुन से हो जाएगी अब फेशी नीडी फेशी नीडी फिर हम नेक्स्ट बात करें वंस की है ना तो वंस कुन सा हो जाएगा गेलस फिर हम बात करें जाती कि इस पीसिस कौन से हो जाएगी गेलस डोमेस्टिकस है ना तो आपको ध्यान रखना है कि जो मुर्गी है है ना जो मुर्गी है उसको हम किस जगत के अंदर रखते हैं तो जगत की बात करें तो जंतो जगत के अंदर रखेंगे और फिर बात करते हैं हम किस की संग की है ना संग का मतलब होता है फाइलम किस फाइलम में रखेंगे तो फाइलम की जब बात आए तो फाइलम हो जाएगा हमारा core data फिर हम बात करें आगे कि इसकी class कौन सी हो जाएगी इसका वर्ग कौन सा हो जाएगा तो वर्ग हमारा कौन सा है इसमें abis है ना फिर हम बात करें गण की है ना तो गण की बात करें तो जो गण है गण को हम क्या बोलते हैं order और जो order हो जाएगा वो जाएगा गेली फोर्मस फिर हम बात करते हैं फैमेली की इसकी फैमेली कौन सी हो जाएगी तो फैमेली मौस्ट इंप्रोटेंट है इसकी तो भी आपको ध्यान रखना है इसकी जो फैमेली हो जाएगी वह फैसी नीडी हो जाएगी, तो यह ध्यान रखना है, फिर हम बात करते हैं वंश की, तो वंश कौनसा हो जाएगा, गेलस, वंश हो जाएगा, तो यह भी आपको ध्यान रखना है, फिर हम बात करें, फिर हम बात करें, किसकी बात करते हैं, जाती की बात करते हैं, तो जाती कौनसी हो जाएग तो scientific name of hand पुछा जाए, है ना, कौक पुछा जाए, तो जो हम बात करें, इन मुर्गियों की अगर veganic नाम पुछा जाए, तो gallus domesticus ये exam के point of view से बहुत important हो जाएगा, तो ये आपको ध्यान रखना है, फिर हम next क्या बात करें थे, next हम बात करें थे, कि जो ये जो मुर्गियों की जो नसल है, इनकी सामनी जानकारी प्राप्त कर रहें थे, सामनी जानकारी में हम देख रहे हैं थे, जो एक संस्था थी, कौन सी थी, I-C-A-R, I-C-A-R, Indian Council of Agriculture Research, तो ये एक संस्था है, और इस संस्था ये कहां पर है, ये है हमारी नई दिल्ली के अंदर, कहां पर है, नई दिल्ली, है न, और इसने एक संस्था का गठन किया, उस संस्था का नाम था, N-P-A-G-R, और इसका नाम क्या था, National Bureau of Animal Genetic Resources यह ना, क्या नाम हो जाएगा Animal Genetic Resources Animal Genetic Resources यह आपको ध्यान रखना है और इसका मुख्यान ने कहा है तो Carnal Hariyana इस ICR ने एक संस्था बनाई उसका नाम था NBAGR और इस NBAGR का जो मुख्य कारिय यहां रहता है इस NBAGR का जो मुख्य कारिय क्या होता है मुख्य कारिय यही है कि जितनी भी नई नसला आए उसको पंजी करन कर लो है न इसका मुख्य काम हो जाएगा तो NBAGR का मुख्य काम है नसलों का पंजी करन करना तो इसके पकड़ में आई मुर्गी है ना और मुर्गी पकड़ में आई तो उन मुर्ग्यों का इसने पंजी करन किया कहा पर किया भारत में है ना तो भारत में अगर पुछा जाए कि मुर्गियों की कुल पंजीकृत नसले कितनी हैं तो आपको आकड़ा याद रखना है कितना हो जाएका नाइन टेन उन्निस इंपोर्टेंट एक्जाम के पॉइंट ओफ व्यू से तो यह आपको ध्यान रखना है कि मुर्गियों की नसलों का विवरन देखा कि ICIR ने एक संस्ता बनाई NBSJR और NBSJR का एक मुख्यकारिय ही है कि जितनी भी नहीं नसले हो उसका पंजीकरण करना फिर हमने देखा कि भारत के अंदर मुर्गियों की कुल पंजीकृत नसलों की स क्या है कि देख लेते हैं यह हमारे की पॉइंट्स हो जाते हैं है ना मतलब यहां से टायरेक अगर एक्जामिन दर कुछेगा कि तो टायरेक तो पुछ सकता है क्या पुछेगा कि राजस्थान के अंदर कहां की बात कर रहा है यह राजस्थान की बात कर रहा है और राजस् जानकारी हमें अवश्य होनी चाहिए तो मुर्गी की भी बात करें तो मुर्गी की एक ही नशला राजिस्थान में पाई जाती है और उस नशला का नाम कौन सा है मेवाडी क्लियर पॉइंट फिर हम नेक्स्ट चलें कि मांस उत्पादन है ना मुर्गियों का अधिकतर देखा जाता है है ना चिकन सोब है ना तो क्या होता है मांस की दुकन होती है वहाँ पर मांस की बिकरी होती है है ना किसकी चिकन है ना इसके मांस को ही हम क्या बोलते हैं चिकन के नाम से यानते हैं तो मान्स जो होता है मान्स उत्पः दन के लिए क्या मतलब पाली जाने वाली जो नस्ल रहे उसका nobody क्या है प्राइलर यह भी बहुत बार एक्जाम में पुछा जाता है जैट वाली जो नसल है वो उसका नाम क्या है ब्राइलर हो जाएगा फिर हम बात करें कि मुर्गी क्या देती है अंडा क्या देती है अंडा और अंडे के उत्पादन के लिए पाली जाने वाली अगर नसल पुछी जाए तो वो कौनसी है लेयर कौनसी नसल है लेयर तो हमने क्या दे पिर हमने देखा कि राजिस्तान में एक ही नशला मिल रही थी उस नशला का नाम क्या था मेवाड़ी नशला था फिर हम बात करें कि एक तो हम किसका समुहा मूर्गी और एक हम किसका बतक अगर चाहे तो मूर्गी का जो समुहा होता है उसको भी हम किस नाम से जानते हैं तो प बतक के बारे में बात करें तो जो बतकों का जो सम्मूह होता है उसको भी हम क्या पोलते हैं उसको भी हम पोल्टरी के नाम से जानते हैं और बात करें मुर्गियों का जो सम्मूह होता है उसको भी हम पोल्टरी के नाम से जानते हैं अब जो हमने यहां पर जो देखा है वो बहुत important है exam के point of view से देखा जाए समन्य जानकारी के हिसाब से देखा जाए तो यह जानकारी बहुत important है अबिए गर देखा है राजिस्तान में एक नस्ला मिल रही थी उस नसला का नाम था मैवाडी और मांस का उत्पादन के लिए जो नसला पाली जा रही थी वो कौनसी थी ब्राइलर थी और अंडे के उत्पादन के लिए हमने बात करी तो वो लेयर थी और जो मुर्गियों का जो समू होता है जो जूंड होता है और बत्तकों का जो जूंड होता है उन दोनों के लिए एक शब्द यूज किया जाता है उस शब्द का नाम क्या है हमारा पौल्टरी शब्द नाम है चलते हैं यह बहुत इम्पोर्टेंट हो जाएगा तो नेक्स्ट हमने उत्पत्ति के आधार पर किसका वर्गी करण कर रहे हैं हम मुर्गियों का वर्गी करण कर रहे हैं है अगर हम देशी या फिर भरतिय नसल की बात की जाए तो आपके चिलेबर्स में भी यहीं लिख रखा है कि विभिनत देशी नसले लेकिन विदेशी इसलिए साथ में पढ़ते हैं कि हो सकता है एक्जामिनर कुशन वहां से पूछ ले तो हमको सारी जानकरी ध्यान रखनी है तो हम बात करें कि देशी भारतिय नसल उसमें कौन-कौन सी है एक नसले है देशी नसले के नाम से भी जानते हैं और भारतिय नसले के नाम से भी जानते हैं कौन-कौन सी नसले है तो हम देखते हैं असील बुत्रा चिटगोंग है नम तो यह आपको ध्यान रखना है फिर इसको हम कैसे याद रखते हैं A, B, C, G, K हम इस से इसको याद रखते हैं तो यह भी आपको ज्यान रखना है है ना, समझने आगी बात यह देशी और भारतिय नसले हैं तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए सामानिया तो जो नसले हैं इसको याद कैसे करेंगे हम बहुत सारी चीजिए हम पढ़ते हैं ना, GK के अंदर तो उसको लिखेंगे A, B, C, G, K है ना, तो A का मतलब हो जाएगा आपका A, Sin B का मतलब हो जाएगा भूसरा C का मतलब हो जाएगा चिटगॉ और G का मतलब हो जाएगा गागस और के का मतलब हो जाएगा आपका कड़क नात प्लियर पॉइंट फिर हम नेक्स्ट चले हैं नेक्स्ट चलते हैं हम किसके आधार पर देख रहे हैं सबसे पहले तो उत्पत्ति के आधार पर देख रहे हैं है ना उसमें भी हम सेकंड फर्स्ट हमने देशी और भारती नशले से एक लिए और दूसरी जो है वह हमारी एश्याई वर्ग की नशले जो कि एश्याई छेत्रों में पाई जाती है उसमें भी अगर देखे हम कौन-कौन सी है एक तो ब्रह्म्हा दूसरी कोचिन और तीसरी है हमारी लैंग्शन है ना तो इसको हम कैसे याद करते हैं तो यह ब्रह्म्हा कोचिंग और लैंग्शन तीनों नाम्याद हो जिएंगे ब्रह्महा कोचिंग और लैंग्शन तो यह जो नसले मिलदे है कहाँ पर मिल रही है ACI छेत्रों के अंदर मिल रही है, तो इतनी जानकारी आपको ध्यान होनी चाहिए, फिर हम next बात करें, next बात करें English वर्ग, English तो कहां चलती है, England के अंदर, है ना, और उसको अंतराज दे भासा के रुप में भी English को जाना जाता है, जो कि Worldwide Language के रुप में आज विस्तार है, तो ध्यान रखना जो English वर्ग है, है ना, इसका संबद यहां पर England से है, कहां पर England से, और England में जो नसले मिलती है, वो है हमारी डोरकिंग, है ना, आर्पिगटन, ससेक्स, है ना, आस्ट्रोलोप, फिरेड केट और एक कार्णिस, तो यह जो 6 नसले हैं, यह कहां पर मिल रही है आपकी England में, है ना, इसको कैसे याद करेंगे, तो हम बोलेंगे, कहीं होटल में जाएंगे, होटल में क्या बोलेंगे, की डोसा रख, क्या बोलेंगे, जो हम एक बार तो डोसा को ओडर करेंगे फिर बोले के आएगा फिर बोलेंगे हम डोसा रख क्या बोलेंगे डोसा रख है ना तो डी ओ एस ए आर के है ना डी का मतलब हो जाएगा डार्किंग ओ का मतलब हो जाएगा आर्पी गटान एस का मतलब हो जाएगा ससेक्स एका मतलब मतलब हो जाएगा आस्ट्रोलोग आर के मतलब हो जाएगा रेट के पोर एक का मतलब हो जाएगा आपका कार्णिस मतलब मुर्गयों की यह प्रमुख नसले जाने जाती है तो यह भी आपको ध्यान रखना है फिर हम नेक्स्ट चले है ना नेक्स्ट कौनसी है अमेरिकन वर्ग कौन सी ध्यान रखना American वर्ग और American वर्ग का मतलब यह हो गया कि कहां पर पाई जा रही है अमेरिका के अंदर अमेरिका से संबंध है इसका और अमेरिका में जो नसले पाई जा रही है उसका नाम क्या-क्या है प्लाइमाउथ रोक रेड आइसलेंड रेड न्यूहेंप शायर है ना वायरंडार तो यह बहुत इंपोर्टेंट नसले है इसके बारे में भी सामने जानकरी आपको होनी चाहिए है ना नाम याद होने चाहिए फिर हम बात करें भूमद्य सागर यह वर्ग गी तो उसमें है ब्लू अंडालूसियन है ना एक नसला का नाम क्या है ब्लू अंडालूसियन फिर दूसरी जो नसले है उसको बोलते है एनकोवा फिर जो तीसरी नसले है उसको हम बोलते है लेग होर्ण फिर हम जो चोती नसले है वो कौन्शी हो है मिन्नो रखा तो यह चारों नसले भी आगे बात है ना क्या हो जाएगा भूमती सागरिय वर्ग है ना तो ये भी आपको ध्यान रखना है तो इसको कैसे याद रखते हैं बालम से कैसे याद रखेंगे बालम से याद रखेंगे है ना B A R M L M है ना B का मतलब हो जाएगा Blue Andalusian A का मतलब हो जाएगा एंकोवा L का मतलब हो जाएगा लेगोण और M का मतलब हो जाएगा मीनो रखा क्लिएर पॉइंट फिर हम बात करते हैं पोलिश वऊर्ग की है ना इसमें एक नशले पर जाती है उसका नाम क्या है पोलिश है तो यह भी आपको ध्यान रखना है तो भुमद्दीस अगर इस जो भुमद्दीस अगर जो छेत्र है उस छेत्रे के अंदर उत्रेंहों तो यह आपको ध्यान रखना और पोलिश वर्गम में पोलीश है ना यह ध्यान रखना है फिर हम बात करते हैं फिर हमने इससे पहले एक नशल देखी थी इसको हम कैसे याद करते हैं पूराना वादा पूराना वादा ये ना तो पी से हो जाएगा आपका Plymouth रोक आर से रोड आइसलेंड रेड न से हो जाएगा न्यूहेमशायर और वी से मतलब हो जाएगा वाइड तो ये भी आपको ध्यान रखना है फिर आम नेक्स्ट बात करें पुन सी नसले है रोड आइसलेंड रेड मुर्गी एना रोड आइसलेंट रे मुर्गी तो इसके बारे में हम अध्यान करते हैं कौन सी है लिख लेते हैं इसको रेड आइसलेंट रेड रोड आइसलेंट रेड मुर्गी एना इसका नाम ये हो जाएगा और इसके बारे में अगर सामाने जानकरी बात करें तो इसके जो अगर मूल स्थान देखें है ना मूल स्थान की बात करें मूल स्थान कहां मना जाता है इसका अमेरिका कौन सा मूल स्थान मना जाता है तो अमेरिका अमेरिका इसका मूल स्थान मना जाता है फिर हम बात करें है ना अमेरिका में भी एक अस्थान है रोड आइसलेंट रोड आइस लेंड तो इस रोड आइस लेंड जगह का नाम है यहां पर उत्पत्ति होने के कारण इस नसला का नाम भी क्या पढ़ गया है रोड आइस लेंड नाम हो गया है और यह कहां पर है अमेरिका के अंदर clear point फिन लैंक्स्ट चले हाँ अ मैं सबसे रिने हमने देखा था वर्ज है न मैं ना वर्ज देखें कि इसको कि सी मुर्गी होती है है कि एक ल पो कलंगी, clear, फिर हम बात करें, कि इनके अंडो का रंग केसा होता है, अंडो का रंग, तो वो केसा हो जाएगा, गहरा बुरा, केसा रंग हो जाएगा, गहरा बुरा रंग, clear point, फिर हम बात करें, कि इनके इनन अंडे है, यह जो निसल है, इसका जो किशों करते हैं, दवाईयो में, दवाईयो में बनाने में भी उप्यों करते हैं, मतलब हम कह सकते हैं, दवाईयो में उप्योंक इस निसलो को, clear point और कभी सोचा नहींत होगा, पहेचां केसे करोगे पंको का रंग है ना तो पंको का रंग होता है इसके लाल व भूरा clear point फिर हम next देखें कि यह वाली जो नसल है इसको हम किसले पालते हैं मांस उत्पादन है तू किसले पालते हैं मांस उत्पादन है तू है न किसले पाल रहे हैं मांस उत्पादन के लिए पाल रहे हैं तो यह आपको ध्यान रखना है सौन में आगे बात कि फिर हम देखिए हैना तो यह वні जो नशले है इसको दो पर शंकरण संकरण किस-किस का करवाया था यि संकरण किस-किस का करवाया था किसकिस से उपनों भी एक तो है नशले颡्वρι कर दोय कि है लेड्व हिसम ठोड़ और एक और नशले मनाम शुना ओगा मलाय मलाए गेम मलाए गेम और इन दोलों के नसल का क्या किरवाया हमने संकरन कर रहा है और संकरन से जो उत्पन्द जो नसल है वो रोड आइसलेंट रेट बुर्गी है clear point ठीक है फिर हम बात करें इसका लगबग वजन की बात करें तो वजन की अगर बात करें हम है ना वजन कितना हो जाएगा वजन है ना अगर हम वजन की बात करें तो मुर्गे का वजन कितना हो जाएगा मुर्गे का वजन कितना हो जाएगा लगबग इसका हो जाएगा साड़े तीन किलो ब्राम पिर हम बात करें किसकी और सिसकी बात करें, तो यह लग बुक हो जाएगा 3kg, क्लियर पॉइंट मतलग as land हे इसका अमेरिका का। डोड as land sa jnna जाता है। इसलिए इस मूर्गी को हम किस नाम से जानते हैं डोड as land comparison नाम से भी जानते हैं फिर देखा था अमेरिकम वर्ग की नसले है एकल कलंगी है फिर इसका लेग्वार्ण और मलाय गेम इन दोनों के संकरन से जो उत्पन जो नसले है वह रोड आइसलेंड रेड मुर्गी है फिर इसके जो अंडो का जो रंग होता है वो कैसा होता है गहरा बूरा होता है और इस नसलों को हम किसम उप्योग लेते हैं दबाईयों में भी उप्योग लेते हैं फिर इसके जो पंक होते हैं उनका रंग लाल और भूरा होता है फिर मुर्गी की वजन की बात करें तो साड़े तीन किलोग्राम होता है और मुर्गी के वजन की बात करें नेक्स्ट अमारी कंसिनस लहे फिर हम देखे white leg horn कंसिनस लहे white leg horn मूर्गी कंसिनस लहे white leg horn मूर्गी तो जो white leg horn मूर्गी है इसका जो मूल इस्थान है मोल अस्थान की बात करें, तो मोल अस्थान कुन सा है ? इटली कुन सा है ? इटली थिर हम बात करें कि यह जो दसले है वह कौन से प्रकार की है ? तो Bhumedyya teh dad? वर्ग की मुर्गी, clear point, फिर हम next देखें, है ना, next देखें, तो जो next है, वो है हमारा, ये जो नसल है, है ना, वो दिखने, मैं बहुत आकर्शक लगती है, है ना, तो हम कहें सकते हैं, दिखने में, आकर्शक मुर्गी, clear point, फिर हम बात करें, कि अंडा उत्पादन के लिए भी इसे उत्तम माना जाता है, ना, तो अंडा, उत्तपादन में, उत्तम नसल, है ना, बहुत अच्छी नसल होती है, जिससे अंडे का उत्तपादन किया जा सकता है, तो यह आपको ध्यान रखना है, फिर हम बात करें, फिर हम क्या बात करते हैं, कि, इसके अगर हम बात करें, तो जो नई प्रजाती है, अगर इसके संकरन से अगर कोई नई प्रजाती हम बना रहे हैं, तो लग भग यह कितने अंडे देती हैं, एक वर्ष में लग भग तिन सो से लगा कर चार सो अंडे, समझ में आगे बात, और इस नसले की अगर देखें, अंडा उत्तपादन कितनी होती है, तो पूछें, तो 240, अंडे देने की शमता, प्रती वर्ष, प्रती वर्ष, clear, यह आपको ध्यान रखना है, फिर और क्या ध्यान रखेंगे आप, वाटल्स व, वाटल्स व, कलंगी का रंग, वाटल्स व, कलंगी का रंग कैसा होता है, लाल, और पेर कैसे होते हैं, तो पेर कैसे होते हैं, पीले, तो इतनी जानकारी आपको ध्यान रखना है, और यह वाली जो नसल होती है, इस नसल का जो रंग उछा जाए, तो रंग कैसा होता है, सफेद, क्लियर, मतलब यहाँ पर वाइट लेग होण बहुत इंपोर्टेंट मुर्गी है, इसका मोल इस्थान इटली से माना जाता है, और यह भूमतिस अगरी वर्ग की मुर्गी है, और यह दिखने में बहुत ही सुंदर लगती है, सुंदर क्यों लगती है, क्योंकि वाइट रं और फिर हम देखें उपर कलंगी कैसी है लाल स्वाटल्स कैसे है लाल पेर को देखो पेर कैसे है पीले मतलब दिखने में बहुत आकर्शित होती है फिर हम देखें कि इस मुर्गी को हम क्या बलते हैं अंडर उत्पदन में सबसे उत्तम नसल मानी जाती है है ना क्यों मानी जा अगर इस मुर्गी की बात करें कि एक वर्ष में कितना अंडे का उत्पादन कर सकती है तो यह कर सकते हैं लगभग 240 अंडे देने में शक्षम है क्लियर पॉइंट फिर हम नेक्स्ट चलते हैं फिर हम देखें रेड कार्निश मुर्गी कौन से मुर्गी है रेड कार्निश रेड कार्निश मुर्गी अगर इस रेड कार्निश मुर्गी की बात करें तो अब रेड कार्निश मुर्गी भी बहुत important है इसकी जो उत्पत्ति माने जाती है ना तो यह कहां की नसल है यह है हमारी उत्पत्ति England तो हुई यह कहां से मानते हैं England से इसकी उत्पत्ति माने जाती है तो यह आपको ध्यान रखना है England फिर हम बात करें कि इसकी जो पंक होते हैं मतलब पंको के भीतर इसका रंग कैसा होता है तो पीला कैसा रंग हो जाएगा तो पीला है ना और मुह और गर्दन के जो आसपास रंग होता है किसके आसपास मुह वह गर्दन के आसपास जो रंग होता है वो कैसा होता है काला बुरा कैसा रंग होता है काला बुरा रंग क्लियर पॉइंट फिर हम नेक्स्ट देखें कि यह जो नसल है यह कैसी नसल होती है लड़ा को उप्रकार की तो इस नसल को हम क्या के देते हैं लड़ा को नसल नाम देदे देदे कौन सी नसल है रेड़ कार्णिस और आखों के चारो तरफ आखों के चारो तरफ क्या पाई जाती है वलाए है ना बाउंडरी और उसका अगर कलर पूछा जाए तो उसका जो कलर होता है वो कैसा होता है लाल रंग क्लियर हम नेक्स्ट का रंग रंग देखें कि रच का रंग तो कैसा होता है वो ओटा है आपका फिला फिर हमِّक death है ना इसमें जो वाटल्स होती है वाटल्स है ना जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं गल चर्मा गल चर्मा ये भी क्या होती है अपसेंट है ये क्या होती है अनुपस्थित अपसेंट क्लियर फिर हम बात करें इसमें कि ये इससे है ना मतलब ब्याने कि एक तो नशले थी हमारी असील त्यान रखना असील नाम था और एक और नशले हमने पड़ी थी उसका नाम था मलाई गेम मलाई गेम इन दोनों के संकरान से जो उत्पन जो नशले है वो कौन सी है रेड कार्णिस नशले वो इस नशले को ध्यान रखना कि मांस उत्पादन के लिए पाला चाता है मांस उत्पादन के लिए पाला जाता है मतलब हमने रेड कार्णिस के बारे में क्या देखा कि इसकी जो उत्पत्ती हो रही थी वो कहां से हो रही थी मुह होई लड़ा को नशले होती है क्योंकि लड़ए करने में सक्षम होती है और इसके चार और जो रंग होता है वो Chief रण होता है और हम में पाला जाता है और एको चोच का sewing पूचे पेर का रंग कुछ है तो कैसा होता है पीला होता है इसमें वाटल्स क्या होते है इस नसल में अनुपस्तित होते हैं अपसेंट होते हैं फिर हम देखते हैं यह जो नसल थी इसकी इसको विकास किया था इसका हमने है ना मतलब यहने की बनाई थी यह किसके संकरन से बनाई थी यह असील वो मलाय गेम दोनों नसलों को मिलकर फिर बनाई गई थी फिर यहां पर आप एक और पॉइंट दिर लिखेंगे कि जो कलंगी होती है इसमें है ना वो कैसी होती है वो होती है मतर के दाने जैसी छोटी क्लियर पॉइंट तो यह आपको ध्यान रखना है फिर हम नेक्स्ट बड़े नेक्स्ट बड़े एक और मुर्गे होती है प्लाई माउथ रोक मुर्गी क्या नाम है प्लाई माउथ रोक मुर्गी अगर प्लाई माउथ रोक मुर्गी की बात करें वह इसके बारे में भी हम थोड़ी सी जानकारीप राप्त करेंगे कि सबसे पहले तो देखेंगे यह अमेरीकन अ वर्ग की मुर्गी है क्लियर कौन सी वर्ग की मुर्गी है अमेरिकन वर्ग की मुर्गी है फिर हम बात करें इसमें जो कलंगी होते हैं क्या कलंगी वर्ग वाटल्स है ना जिसको हम क्या बोल रहे थे हैं क्या बोल रहे थे हैं इसको हम गल चर्म क्या बोल रहे थे हैं गल चर्मर तो ये कलंगी ओर जो वाटर्स है ये किस रंग के होते हैं ये होते हैं लाल रंग के सब्सक्राइब फिर हम बात करें जो मादा मुर्गी होती है इस नसले की मादा मुर्गी है ना उनके जो पेर होते हैं उन पेर उपर क्या होते हैं दब्बे मिलते हैं कैसे दब्बे मिलते हैं तो काले दब्बे क्लियर पॉइंट फिर हम इसकी बार में प्लाइम आउट में और क्या देख सकते हैं और देखें कि ये व्यापारिक है ना व्यापारिक द्रिश्टी से उत्तम नसला व्यापारिक द्रिश्टी से देखा जाए तो ये नसला कैसी है उत्तम नसला है फिर हम बात करें कि कि इसके पेरो का रंग देखें है ना पेरो का रंग कैसा होता है पेरो का रंग तो वो होता है सफेद और इसके पेर कैसे होते हैं लंबे क्लिएर पॉइंट फिर हम बात करें कि नर का भार मुर्गे का भार है ना मुर्गे का भार और बात करें मुर्गी का भार इन दोनों की बात करें तो मुर्गे का जो भार हो जाएगा वो 4.3 किलोग्राम हो जाएगा और मुर्गी की बात करें तो मुर्गी की जो भार हो जाएगा 3.4 किलोग्राम हो जाएगा clear points इस नसलों को हम मांस उत्पादन में भी मतलब बहने की Manus utpadam के लिए Manus utpadam के लिए प्रशिद नसल किसके लिए Manus utpadam के लिए भी प्रशिद माना जाता है फिर हम बात करें इसके पंखो की है ना इसकी कि बात करें यहां पर लिख लेगे पंखों के रंग की बात करते हैं किसकी बात करें हैं पंखों के रंग की तो वह होता है आपका काला को है सफे और ग्रे रंग का लिए पॉआं तो घ्लाय माउंथ रोख मूरगी है इसका जो कौन सा वर्गह मिल दे आमेरिक क मेंgor हो सा थी ओर टडह हो होते हैं वह एक द्रस्ती से देखें तो बहुत ही उफ्योगी है क्यों कि यह मांस उत्पादनмеं पहुत प्रशिद्ध नसल ला कि इनके जो पेर का जो रंग होता है वो किसे पेर तो होते हैं हमारे लंबे लेकिन अगर पेरों का रंग दिखा जाए तो किसे होता है सफेद मुर्गी का भार अगर देखें तो लगबग 4.3 kg हो सकता है और मुर्गी का भार अगर लगबग देखें तो 3.4 kg हो सकता है फिर हमने बात करी पंखो के रंग की तो पंखो का जो रंग होता है वो काला हो सकता है काला सफेद और ग्रे मिक्स में होता है तो आपको यह सारी चीजे फ्वाएं माउथ मुर्गी के बारे में ध्यान रखना है है फिर हम next चलते हैं नेक्स्ट हम देखने वाले हैं छिट्टा गोंग किसके बारे में देखने वाले हैं चिट्टा गोंग ये जो चिट्टा कोंग है ये भी बहुत प्रश्द्य नसल है इसकी उत्पत्ति की बात करें ये उत्पत्ति की बात करें तो उत्पत्ति क्या हो जाएगी इसकी इसके उत्पत्ती हो जाएगी हमारी पुर्वी भारत ये नसल कहां मिलती है पुर्वी भारत clear फिर हम बात करें सबसे उची नसल है है ना height में देखें तो सबसे उची नसल है सबसे उची नसल clear point फिर हम बात करें इसकी जो मांस होता है है ना इसका जो मांस होता है उसको हम किस नाम से जानते हैं है ना तो इसका जो नाम हो जाएगा वो हो जाएगा मले चिकन मले चिकन के नाम से भी जाना जाता है समझ में आगी बात फिर हम बात करें कि इस नसलों को हम द्वीकाजी नसल के रूप में भी जानते है clear point तो इतनी सी जानकरी आपको ध्यान होनी चाहिए द्वीकाजी क्यों कहते है क्यों कि इसको अंडे का उत्पादन और मांस का उत्पादन इन दोनों ही इसको पाला जाता है इसलिए इसको क्या बोल देते है द्वीकाजी नसल और वो कौंसी नसल है चिट्टा गोंग ये कहा मिल रही थी तो पुरवी भारत के ंनदर पूर्वी भारत कुंसा हो जाएगा ये वाला बाग पिर हम बात करें कि चिट्टागों को हम मांस के उत्पदें के लिए और अंडे के उत्पदें के लिए भी पाल रहते हैं और इसका जो मांस होता है उसको मले चिकन के नाम से चानते हैं इतना आपको ध्यान रखना है इसके बारे में चलें नेक्स्ट बात करें ये भी आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है इसको भी हम क्या बोलते हैं उप्योगीता के आधार पर मुर्ग्यों का वर्गी करन है उप्योगीता तो अंडे का उत्पदन की जो प्रजातिया है उस में कौन-कौन से निफ्रलतिया आ जाईगी तो वह हमें ध्यान रखना है वह कंत के वह मिन्योरका एंक ओंवा बयाइड लेग्वBOARD तो यह आपको ध्यान रखनान रहे और इसको याद कैसे करोगे अंडे तो केसा होता है वावा जैसा किसे याद करोंगे तो केसा होता है मावा जैसा एंड़ को जाए वाइट लेग होड क्लियर फिर हम बात करें किसके मान्स उत्पादन की द्रेश्ट्री से मान्स वाले प्रजातिया कुन सी है तो उसको कैसे है ना ब्रह्मा लेंग लेखांस तसे और असे लुग और इसको हम याद कैसे कर रहे थे बाला है ना केसे याद कर रहे थे बाला है ना बहुत का मतलब हो जाएगा ब्रह्मा है ना ब्रह्मा हो जाएगा फिर हम बात करें एल की लेंग्सान फिर एस की बात करें है ना ससेक्स फिर ए है ना असिल इसतर से यात्मने, फिर वी उद्देस्य नसल की बात करे, वी उद्देश्य के लिए ही पाली जाती है, तो इसी नसला कोजाएगी आपकी, तो ध्यान रखना है, वो कोजाएगी आपकी, डार्किंग, न्यूहेंशायर, आस्ट्रेलोग, रोड आइस, लेंड रेड जो मैंने पढ़ा रखी है, प्लाइमाउथ रोग, है ना, इसको कैसे याद करोगे, DNA, आर्पी, विक्यान के अंदर क्या होता है, DNA, विक्यान में नहीं होता है, वो हमारे सरीर के अंदर होता है, उस के बारे में हम जर्नल साइंस के अंदर पढ़ेंगे, चर्चा करेंगे, ना, तो नेक्स्ट हम वो भी देखने वाले, तो प्लाइमाउथ रोग को, जो हमारे जीव दिशे, जो नसले हैं, उसको हम कैसे देख रहे हैं, उसको हम देख रहे हैं, DNA, आर्पी, से, डी का मतलब हो एक मांस की उत्पादन की द्रिश्टी से, और अंडे और मांस दोनों ही उत्पादन की द्रिश्टी से कौन-कौन सी नसले हैं, वो आपको ध्यान रखना है, एक्जाम के पॉइंट ओव विप से, यहां से कुशन उठा के एक्जामीनर देख सकता है, फिर हम नेक्स्ट बात नसले थी, है न, तो उसम जो जूश्टी कर ती, जो अन्डा और मांस का उत्पादन धोनों ही करें, क्लियर? जो अमेरिकन नसले हैं वो इसी नसले थी जो मांस का भी उत्पादन कर रही थी और अंडे का भी उत्पादन कर रही थी फिर हम बात करें कि सबसी भारी नसले अगर सबसी भारी नसले की बात करें इस वर्ग में तो कौन सी मुर्गी है जर्सी ब्लेक जियांट बहुत इंपोर्टेंट हो जाएगा वो इसके रंडे का जो रंग होता है वो भी केसा होता है तो भूरा रंग यह आपको ध्यान रखना है मतलब अमेरीकी जो नसला है वो द्वीकाजी नसला होती है अंडे और मांस का दोनों का उत्वादन किया जा सकता है और हमने क्या देखा जर्सी बलेक है जो सबसे भारी नसला के नाम से भी जाने जाती है और इसके अंडे का रंग केसा होता है बूरा फिर हम देखें भूमदे सागरिये जो नसले थी जो सिर्फ किसका उत्पदन कर रही थी अंडे का और इसके अंडे की रंग की बाद करें तो इसका जो अंडे का रंग होता है वो किसा होता है सफेद होता है कि इसमें भी अगर करें सबसेव ज्याधा अंड़े देने वाली अगर नसट्रा की बार करें तो सबसेव ज्याधा औंड़े किसी कुन दे रहे थी लेगौकी दे रहे थे जो कि किटने अंड़े थे लगपर eng Fernand नसले इंग्लिश नसले का मतलब है इंग्लेंड और इंग्लेंड की जो नसले है उसको हम टेबल बड के नाम से भी जाने जाती है वो नसले तो आपको ध्यान रखना है और यह जो नसले है वो माल उपादम की द्रश्टी से उत्तम नसले है और इनके जो अंडे का जो रंग हो वो किस रंके हो रहे हैं तो भूरे रंके हो रहे हैं clear point और सबसे ज़्यादा मान सुत्पादन करने वाली जो नसल है वो कौन सी है? कार्णेस ध्यान रखने clear point यहां तक फिर हम बात करें एशिया पर बात करें तो यहां पर जो एशिया में अगर बात करें तो मान सुस्पादन की द्रश्री से एक नसल पाली जाती है और उस नसल का नाम है ब्राइलर और इसके भी अंडे का जो रंग होता है वो कैसा होता है भूरा तो इतनी सी जनकारी आपको ध्यान रखनी है to the point कि जो American नसल है भूमद्दिशागरिय नसल है इंग्लेंड नसल है और जो इसे नसल है है ना यह एक्जाम की point of view से बहुत important हो जाएगा फिर हम next चले next चले कि वीशुम में सबसे अगर हलकी नसल की बात करें किसमें मुर्ग्यों में सबसे हलकी नसल तो वो कौन सी हो जाएगी कड़क नात important फिर हम बात करें कि लड़ा को नसल हमने पड़ी थी वो कौन सी थी असिल है ना लड़ा को नसल और चाल दोनों के लिए ही प्रसिद्ध नसल अगर पूछी जाए लड़ा को नसल और चाल के लिए प्रसिद्ध नसल पूछी जाए तो वो हो जाएगी आपकी असिल नशल क्लियर फिर हम बात करें कि एसी मुर्गी जिसका मांस किस किस रंग का होता है काले रंग का होता है उसमें वह जो नशल होती है उसमें प्रतिरोधक शमता पाई जाती है है नहीं तो वह नशल कोन से हो जाएगी कड़क्ना नशल क्लियर फॉंन और कड़क्ना नशल ही हमारी हम क्या देख रहे थे सबसे कि लिए पैसे मांस किस रहता है काला होता है उसमांस में क्योंप प्रतिरोधक शमता पाई जाती है अब तो वह बहुत इंपोर्टेंट नशल ह है फिर हम बात करें कि राजस्थान में एक मात्रप पंजीक्रद नसले और वो उसका नाम क्या है मेवाड़ी यह एक्जाम के पॉइंट होगी उसे भी बहुत इंपोर्टेंट रहेगा तो यह आपको ध्यान रखना है इसके बारे में क्लियर पॉइंट पिर जो आज हमने जानकारी बतार कर λέ nut कि से अधर करिया आगर da यह हमने देखा है मुर्वा की बारे में हैना कि उसके वरगी करन करन देखा था वरगी करन से चलूं करके हम सब्सक्राइब करें कि अगर अगर करें अगर सब्सक्ति तो फेमिली की सा हमारा इसाकर ना में रहरा इसी होता है वह क्या होता है तो आपको बताना है स्भास एससके नांते थो हमने नेख्ष्ट क्या देखा कि थो इन्र पिывать के अंदर 19 नसलों का पंजीकरण फिर कर रखा है है यह देखा था हमने फिर हमने नेक्स्ट देखा वाली हमने देखी थे लिए पुइंट फिर हमने डिखा था नेक्स्ट देखा था कि उत्पत्ति के अनुसार मुर्गयों का वर्खिकरण देखा था जिसमें देशी और भारतिय पढ़ा था ओंध और याद करने की ट्रीक मैंने क्या बतायी थी ABC जीखे फिर हमने हमने Next देखा और Next में भी हमने क्या देखा एश है वर्ग है ना पिर इसमें क्या देखा हमने ब्रह्मा कोचिन और लेंगसन पिर हमने देखी English वर्ग की जिसको डोसा-rk के नाम से जान देखे फिर American वर्ग है ना फूराना वादा फिर हम भूमदे सागरी ये वर्ग के बारे में बात करी बाला हूँ फिर हमने बात करी रोड आइसलेंट रेड मुर्गी के बारे में अध्यन किया ये भी exam के point of view से बहुत important हो जाएगा है न फिर हमने white leg और न मुर्गी के बारे में ध्यान इसकी जो मूलस्तान था वो इटली था ये भी हमने और कुछ-कुछ जानकारी इसके बारे में हमने देखा फिर हमने red carnice मुर्गी के बारे में अध्यन किया इसके बारे में कुछ जानकारी हमने चोटी मोटी बहुत सारी जानकारी जो important थी वो हमने यहाँ पर पड़ी फिर हमने next देखा कि मुर्गियों की कुछ महतोपुर्ण जो नसले हैं उसमें ही हमने ply mouth rock मुर्गी के मारे में अध्यन किया जो कि American work की थी फिर हमने next देखा चिट्टा गॉंग है ना इसकी उत्पत्ती पूर्वी भारत से है एक्जाम के point of view से important है यह पिर अंडा उत्पादन वाली प्रजातिया कौन सी थी उसको याद करने का तरीका बताया था मैंने फिर मांस उत्पादन करने वाली प्रजातिया कौन सी है फिर मैंने बताया कि दियुद्देश यह मांस और अंडा दोनों ही उत्पादन के ऐसी नसले कौन सी है तो उसको हमने इस तरीके से याद रखाया था मावा बाला और डेने आर्पी क्लियर फिर हम बात करें American नसले है वह नहीं होती है उसकी विशेश्चाहिक क्या होती है मतलब एसे नसले की बाद करें भूमत दिस अगर यह जो नसले है ना वह ना तो यह सारी बहुत इंपोर्टेंट रहने वाली है आपके एक्जाम के पॉइंट ओफ फिसे फिर हमें नेक्स बहुत इंपोर्टेंट की तो यह एक्जाम के पॉइंट ओफ व्यू से बहुत इंपोर्टेंट है तो आज की क्लास हम यहीं तक रेक्षने वाले हैं यह ना जैहिंद जैभारत जैने वारत कि एंपोर्टेंट खुदद ल्द लुद नागन से थाई है यह झाले है झाले हमें गख़र्टेंट अपरवोर्टेंट